हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और तंदुरुस्त होंगे। तो गाइस आज का वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है और काफ़ी नॉलेजेबल होने वाला है, क्योंकि आज के इस video me mai aapko कंप्रेसर लॉकआउट कनेक्शन बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि कंप्रेसर लॉकआउट कनेक्शन के बेनिफिट्स क्या है। उसके बाद से मैं आपकी वायरिंग की बात करूंगा, उसके बाद से उसके डायग्राम्स की बात करूंगा, उसके फंक्शन के बारे में बात करूंगा और ये भी बात करूंगा कि अगर आपका कंप्रेसर लॉकआउट हो जाता है तो आप उसको कैसे रेक्टिफाई करेंगे, कैसे आप इजीली पहचान पाएंगे आपका कंप्रेसर लॉकआउट हो गया है लॉकआउट रिले की वजह से। तो चलिए हम वीडियो को देर न करते हुए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कंप्रेसर लॉकआउट कनेक्शन के जो बेनिफिट्स के बारे में बात करेंगे। सपोज that कि आपका सिस्टम जो है एलपीएस या एसपीएस किसी भी वजह से जो है आपका सिस्टम जो है ट्रिप होता है। फॉर एग्जांपल किसी वजह से आपके सिस्टम में जो है लो लो रेफ्रिजरेंट हो गया या फिर लीकेज की वजह से आपका सिस्टम जो है एलपी पे ट्रिप हो जाता है, यानी लो प्रेशर स्विच की वजह से आपका जो है कंप्रेसर ट्रिप हो जाता है। तो अगर उसमें लॉकआउट रिले लगा हुआ है तो उसका ये बेनिफिट्स होगा कि एक बार जब आपका कंप्रेसर ट्रिप हो जाएगा एलपी की वजह से, एल पी एल पी की वजह से, एलपी के द्वारा अगर ट्रिप हो जाएगा एलपीएस के द्वारा, तो होगा ये कि आपका कंप्रेसर जो है लॉकआउट हो जाएगा। उस कंडीशन में जो है आप जब भी उस पूरे यूनिट को रिसीट करेंगे, यानी मेन पावर सप्लाई को ऑन और ऑफ करेंगे, तभी जाके जो है आपका जो है कंप्रेसर जो है दोबारा रीस्टार्ट होगा। अदरवाइज वो लॉक रहेगा या फिर उसके प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर देंगे तब जाके आपका कंप्रेसर जो है दोबारा से चालू होगा, अदरवाइज जो है आपका कंप्रेसर चालू नहीं होगा। लेकिन अगर इसी तरीके से अगर आपके सिस्टम में जो है लॉकआउट रिले नहीं लगा हुआ है, उसका कनेक्शन नहीं हुआ है, तो अगर आपके सिस्टम में एलपी यानी लो प्रेशर स्विच से अगर आपका सिस्टम ट्रिप हो जाता है तो जैसे ट्रिप होगा आपका कंप्रेसर, उसके कुछ देर के बाद से दोबारा जो है आपका एलपीएस जो है एक्टिवेट हो जाएगा और दोबारा से आपका सिस्टम चालू हो जाएगा और आपका कंप्रेसर जो है बार बार cut in and cut out, यानी आपका कंप्रेसर बार बार बंद होगा और बार बार चालू होगा, जिसकी वजह से आपका मैकेनिकल फेल हो सकता है कंप्रेसर के और इलेक्ट्रिकल फेल भी हो सकता है। आपका सिस्टम जल्दी से जल्दी ख़राब हो जाएगा। इसीलिए लॉकआउट जो है रिले लगाया होता है। इसी तरीके से अगर एचपी पे भी आपका कंप्रेसर ट्रिप हो रहा है, अगर लॉकआउट रिले नहीं लगा हुआ है तो आपका सिस्टम जो है बार बार ऑफ ऑफ होगा और ऑन होगा, जिसकी वजह से आपका कंप्रेसर का लाइफ जल्दी से जल्दी जो है कम हो जाएगा और जल्दी से जल्दी आपका कंप्रेसर ख़राब हो जाएगा। तो जिसकी वजह से जो है हम लॉकआउट रिले लगा, लगाते हैं। तो चलिए हम देर न करते हुए लॉकआउट रिले का कनेक्शन के बारे में जान लेते हैं। काफ़ी सिंपल और काफ़ी आसान तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ, बहुत ही आसान तरीका बताने वाला हूँ।
तो ये तरीका मैं आपको एक डायग्राम की मदद से बताने वाला हूँ। काफ़ी सिंपल और एकदम आसान तरीका बताने वाला हूँ। अगर आप एक बार ये वीडियो देख लेते हैं पूरा तो आपको दूसरा कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों, मैं देर न करते हुए वीडियो को शुरू कर लेता हूँ और मैं आपको इसके डायग्राम के बारे में बता देता हूँ, इसका कनेक्शन कैसे होता है, ये सब के बारे में बता देता हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लॉकआउट कनेक्शन करने के लिए, कंप्रेसर लॉकआउट कनेक्शन के लिए यहाँ पे कुछ पार्ट्स हमने बनाए हुए हैं जो कि होने बहुत ज़रूरी है। ये पहला है ट्रांसफार्मर और दूसरा है थर्मोस्टेट, जिसमें हमने वायरिंग नहीं बनाया हुआ। वायरिंग मैं आपको अब बताने वाला हूँ। और एक पीसीबी अगर या थर्मोस्टेट है तो पीसीबी की ज़रूरत नहीं है, पीसीबी है तो थर्मोस्टेट की ज़रूरत नहीं है, इससे काम हो जाएगा। और एक कॉन्टेक्टर होना चाहिए, एचपीएस, एलपीएस और ये लॉकआउट रिले, ये मेन है लॉकआउट रिले। इसी के वजह से जो है आपका कंप्रेसर लॉकआउट होता है और या नहीं होता अगर नहीं लगा हुआ है तो। तो चलिए हम कनेक्शन की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ से आप देख पाएंगे, ये, ये देख पाएंगे यहाँ से ये 24 वोल्टेज निकल के यहाँ पे ऐसे आता है आर पे और यहाँ से सी पे। यहाँ पे 24 वोल्टेज है, ये 24 वोल्टेज है यहाँ पे आर और सी। और ये थर्मोस्टेट से आउट होता है, कौन सा थर्मोस्टेट से आउट होता है, वाई। वाई जो होता है ये कंप्रेसर के लिए होता है। इसका कनेक्शन आप ध्यान से देखिएगा कैसे होता है। यहाँ से ये वाई ऐसे निकल के आपको आएगा सबसे पहले एचपीएस में। याद रहे कनेक्शन आपको किस तरीके से करना होता है या कनेक्शन कैसे होता है ये आप जान लीजिए। जी के बारे में हम बात करेंगे। जी जो होता है वो ब्लोअर के लिए होता है, ब्लोअर को रन करने के लिए उसके कॉन्टेक्टर में लगता है, इसके इसको छोड़ देते हैं हम। फिलहाल हम कंप्रेसर के कनेक्शन पे बात करते हैं। तो हमारा वाई यहाँ से निकल के आएगा एचपीएस पे और एचपीएस के दूसरे पॉइंट से निकल के हमारा चला जाएगा एलपीएस के इन वाले पॉइंट पे। यहाँ तक आपको समझ में आ गया। और यहाँ से फिर हमारा जब एल एलपीएस एक्टिवेट होगा तो यहाँ से निकल के हमारा जो है आएगा नंबर पाँच पे, लॉकआउट रिले के नंबर, नंबर पाँच पे। लॉकआउट रिले का जो नंबर पाँच है वो हमेशा जो है ये एनसी मोड में रहता है, एनसी मोड में रहता है, नॉर्मली क्लोज रहता है, हमेशा ये नॉर्मली क्लोज रहता है, जिसके वजह से नॉर्मली क्लोज होने की वजह से ये जो है हमेशा पॉइंट हमेशा जुड़े होते हैं पाँच और छः, और ये इसके जुड़े होने की वजह से जो पाँच पे हमारा एलपीएस का पावर आ रहा है वो छः से आउट होता है और आउट होकर सिंपल सा चला जाता है कंप्रेसर कॉन्टेक्टर के ए वन पॉइंट पे। यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गया। बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान तरीका बताने वाला। और ए टू पे क्या आता है, ए टू पे आपको आता है कंप्रेसर, यहाँ पे देख पाएंगे यहाँ पे सी जो है कॉमन है, ये कॉमन निकल के सिंपल सा ये यहाँ से थोड़ा बाईपास कर देता हूँ मैं। यहाँ से निकल के आपको सिंपल सा आ जाता है ये ए टू पे। आपको समझ में आ गया। अब क्या होगा, अब ये होगा, अब बचा हुआ है यहाँ पे लॉकआउट रिले का ये जो है, ये पॉइंट जो है, ये कॉइल का पॉइंट है एक और तीन नंबर। इसमें क्या होता है, इसमें जो है आर, आर आप देख पाएंगे ये वाला है ब्लू वाली लाइन आर, ये आर को हम निकाल लेते हैं वायर, और आर को यहाँ से हम लोग लेके आते हैं नंबर वन पे। इस पे लिख देता हूँ आर, यहाँ पे ये नंबर वन पे। अब क्या होगा, नंबर थ्री पे कैसे आएगा, ए वन का जो पावर है वो आ जाएगा नंबर थ्री पे। अब मैं इसको आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। जब भी हमारा ये कॉइल एक्टिवेट होगा, ये 24 वोल्टेज का है, याद रखें 24 वोल्टेज। अगर थर्मोस्टेट लगा हुआ है तो ये इसका कॉइल भी 24 वोल्टेज होगा, इसका कॉइल भी 24 वोल्टेज होगा। कंप्रेसर कॉन्टेक्टर का जो कॉइल है वो 24 वोल्टेज होगा, ठीक है। अगर पीसीबी लगा हुआ है तो इसका वोल्टेज बदल जाएगा, 24 से हो जाएगा 220, फिर ये थर्मोस्टेट नहीं रहेगा। थर्मोस्टेट पीसीबी से जब आउट होगा, इसके बारे में हम थोड़ा देर बाद में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम इस पर ही बात कर लेते हैं। तो जैसे ही हमारा ट्रांसफार्मर से थर्मोस्टेट को पावर आएगा 24 वोल्टेज यहाँ पे, तो हमारा जो है थर्मोस्टेट जो है एक्टिवेट हो जाएगा। और तीन चार मिनट के बाद जो भी इसका टाइमर टाइम डिले रहता है, उसके बाद से ये वाई जो है कंप्रेसर के लिए होता है। यहाँ से पावर आउट होगा, एचपीएस पे जाएगा। जब एचपीएस एक्टिवेट रहेगा तो ये पावर जो है यहाँ से होते हुए आएगा एलपीएस पे। एचपीएस एलपीएस एक्टिवेट होगा तो ये पावर होते हुए आएगा यहाँ पे पाँच नंबर पे। पाँच नंबर से पावर होते हुए यहाँ पे छः नंबर पे, और छः नंबर से होते हुए ए वन पे। यहाँ पे आने के बाद ये जो है ए टू जो है कॉमन है, यहाँ पे डायरेक्ट आ रहा है, तो आपका हो जाएगा कॉन्टेक्टर स्टार्ट। जब कॉन्टेक्टर स्टार्ट हो जाएगा आपका कंप्रेसर चल रहा है। यहाँ पे आपको मेन पावर है L one, L two, L three, और यहाँ पे कंप्रेसर का कंप्रेसर का L one, L two, L three है, T one, T two, T one, T two, T three है, ठीक है। तो आपका कंप्रेसर यहाँ पे स्टार्ट हो गया, नॉर्मली चल रहा है। अब किसी वजह से यह जो है L H P S break हो जाता है, सपोज that कि यहाँ से ब्रेक हो जाएगा, तो जब एच पी एस ब्रेक होगा तो ये वाई जो है यहाँ से यहीं पे आके रुक जाएगा, यहाँ से बाहर नहीं जाएगा। जब यहाँ से बाहर नहीं जाएगा तो पाँच नंबर पे नहीं आएगा, पाँच नंबर पे नहीं आएगा तो यहाँ से छः से आउट नहीं होगा, छः से आउट नहीं होगा तो आपका क्या होगा, कंप्रेसर चलेगा नहीं। उस कंडीशन में यहाँ पे एक नंबर पे, एक नंबर पे यहाँ से आर डायरेक्ट मिल रहा है। अब इसको चाहिए सी। अब सी जैसे आएगा यहाँ पे, मतलब कॉमन जैसे आएगा ये एक्टिवेट हो जाएगा, और जो ये एन सी है ये एन ओ बन जाएगा, फिर ये वाला पॉइंट एन सी बन जाएगा।
यहाँ से प्लेट हट के इसमें चिपक जाएगा। और ये कैसे होगा, यहाँ पे देख पाएंगे यहाँ पे आर कंटिन्यू मिल रहा है, तो ये वाला पाँच नंबर का पावर जब छः नंबर से आउट नहीं होके ए वन पे नहीं जाएगा तो हमारा कॉन्टेक्टर नहीं चलेगा। तो उस कंडीशन में क्या होगा, आपका जो है कॉमन जो है वो ए टू पे आया हुआ है, उस कंडीशन में ये होगा कि आपका जो कॉमन ए टू पे आया हुआ है यही वाला जो है पावर जो निकल के ये इस तरीके से कॉयल रहता है, इसके अंदर कॉन्टेक्टर के अंदर कॉयल होता है, तो ये वाला पावर जो कॉमन का पावर है ए वन से होके, यहाँ पे आप देख पाएंगे, यहाँ से मैंने एग्जांपल दिया हुआ, ए वन से होके आपका नंबर थ्री पे आ जाएगा। जब ये नंबर पे थ्री पे आ जाएगा तो यहाँ पे मिल जाएगा सी और यहाँ पे है आर, ये मिल जाएगा, मिल के हो जाएंगे ट्वेंटी फोर वोल्टेज। जब ये ट्वेंटी फोर वोल्टेज हो जाएगा तो ये जो एन सी है वो बन जाएगा एन ओ, एन ओ ये नॉर्मली ओपन हो जाएगा, ये दोनों कॉन्टैक्ट ओपन हो जाएगा और ये बन जाएगा एन सी, ये कॉन्टैक्ट बन जाएगा एन सी। तो जब आप क्लाइमीटर से चेक करेंगे, आपको बजर मोड में डाल के, कंटिन्यूटी मोड में डाल के, तो ये, ये दोनों पॉइंट पे चेक करेंगे तो ये दोनों पे बीप करेगा, और ये दोनों पे जब चेक करेंगे ये दोनों पे बीप नहीं करेगा, क्योंकि ये एनओ हो चुका है और ये एनसी हो चुका है। और इसमें क्या है, एनसी होने के बाद इसमें कोई भी कनेक्शन नहीं है, तो जिसकी वजह से ये यहाँ से पावर कट जाएगा और ये एनसी हो जाएगा। और एनसी होने के बाद आपका कंप्रेसर हो जाएगा लॉकआउट, क्योंकि यहाँ पे 24 वोल्टेज आ चुका है और यहाँ पे से पावर आगे नहीं जा रहा है, पाँच नंबर से पावर आगे नहीं जा रहा है, ठीक है। तो आपका हो जाएगा कंप्रेसर लॉकआउट। इस कंडीशन में जब भी आप मेन ब्रेकर ऑफ करेंगे, ऑन करेंगे, तभी जाके जो एनसी पहले था तभी यहाँ से हट के फिर ये एनसी होगा और उसके बाद ही आपका जो है कॉन्टेक्टर स्टार्ट होगा। अदरवाइज जब तक आपका सिस्टम में जाके कोई टेक्नीशियन छेड़छाड़ नहीं करता या फिर रेक्टिफाई नहीं करता या फिर इसको रिसेट नहीं करता करता है, तब तक ये लॉकआउट रिले आपका लॉक रहेगा, ये एनओ मोड में ही रहेगा, एनसी नहीं होगा। और जब तक एनसी नहीं होगा तब तक आपका कंप्रेसर चलेगा नहीं। इसी, इसी तरीके से अगर जो है मान लीजिए रिले नहीं लगा हुआ है, एलपीएस से पावर निकल के डायरेक्ट आके कॉन्टेक्टर पे लग जा रहा है पाँच नंबर का, तो जैसे ही जो है एलपी पे अगर ट्रिप होता है आपका सिस्टम, एलपी पे ट्रिप होगा तो जैसे 25 पीएसआई है आपका आर ट्वेंटी टू रेफ्रिजरेंट है और 25 पीएसआई है आपका सिस्टम में, तो 25 पीएसआई से जैसे ही कम आएगा तो ये जो है जाएगा एलपीएस पे ट्रिप, कंप्रेसर आपका ट्रिप हो जाएगा। और इसी कंडीशन में जैसे ही ये कंप्रेसर बंद होगा तो जैसे ही आपको पता है कि स्टैंड, स्टैंडिंग प्रेशर जो होता है रेफ्रिजरेंट का वो ज़्यादा होता है, तो जैसे 25 से ज़्यादा होगा फिर से एलपीएस एक्टिवेट हो जाएगा और फिर से आपका कंप्रेसर चलने लगेगा। इसी तरीके से ये बार बार कट ऑफ और कट, कट इन होते रहेगा, जिसकी वजह से हमको लॉकआउट रिले लगाया जाता है। लॉकआउट रिले लगाने का ये, ये मकसद है कि एचपीएस या एलपीएस किसी वजह से अगर एचपी पे, एचपी पे कट ऑफ हो गया चाहे एलपी पे कट ऑफ हो गया यहाँ से, तो कट ऑफ होने के बाद जो है आपका कंप्रेसर कट ऑफ हो जाएगा और लॉकआउट रिले से जो है आपका जो है कंप्रेसर लॉक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये जो एनसी है पाँच नंबर से जो आ, आ, कमांड आ रहा है वो छः नंबर से आउट होकर ए वन पे जा रहा है, वो एनओ बन जाएगा, नॉर्मली ओपन हो जाएगा और ये दो नंबर और चार नंबर नॉर्मली क्लोज हो जाएंगे। तो यहाँ पे कोई कनेक्शन है नहीं जो, जो कि पावर आउट होगा, तो जिसकी वजह से आपका जो है कंप्रेसर जो है लॉकआउट हो जाएगा और आपका सिस्टम जो है अगर एक सिस्टम में लगा हुआ है वो हो जाएगा लॉकआउट, और लॉकआउट होने के बाद आपका सिस्टम हो जाएगा सेफ। जब तक आप इसको रिजॉल्व नहीं करेंगे आपका कंप्रेसर बंद चालू नहीं होता होगा, जिसकी वजह से आपकी कंप्रेसर की लाइफ भी बढ़ेगी और आपके कंप्रेसर के एक्स्ट्रा सेफ्टी भी बढ़ेंगे। तो ये होता है लॉकआउट रिले का कनेक्शन। और अगर सपोज दैट कि आपके सिस्टम में थर्मोस्टेट नहीं है, ये वाला जो थर्मोस्टेट नहीं है, इसका मैं फ़ोटो यहाँ पे दिखा देता हूँ आप लोगों को। तो सपोज दैट कि ये वाला थर्मोस्टेट नहीं है, अब आपके सिस्टम में क्या है, कंप्रेसर है और कंप्रेसर का पावर है पीसीबी में और न्यूट्रल है। न्यूट्रल तो आपका डायरेक्ट होता है। अब न्यूट्रल को क्या करना होता है, न्यूट्रल को आपको डायरेक्ट दे देना है इसमें, ये आ जाएगा आपके ये टू पे। अब ये हो, हो गया टू ट्वेंटी वोल्टेज, लेकिन इस कंडीशन में आपका जो है कॉन्टेक्टर का कॉयल वोल्टेज टू ट्वेंटी होना चाहिए, याद रखें। और पीसीबी का, पीसीबी से जो कंप्रेसर का पावर निकलेगा, अगर पीसीबी लगा हुआ है तो थर्मिस्टेट नहीं लगा हुआ है, तो दोनों कनेक्शन मैं इसी video में बता रहा हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए, सब कुछ क्लियर हो जाए। तो यहाँ से जो कंप्रेसर का पावर निकलेगा वो आपका सिंपल से आ जाएगा इसमें एचपीएस के, ये आ जाएगा। तो ये, ये हट जाएगा, ये वाला सिस्टम जो है हट जाएगा, ये वाला, और आपका ये कंप्रेसर का जो पावर आएगा एचपीएस से होकर फिर वही सिस्टम पूरा चलेगा। और उसके बाद से जो है, और एक बात और याद रखना है, ये जो 24 वोल्टेज हमने इसको कॉइल दिया हुआ है वन थ्री, ये लॉकआउट रिले आपको फिर टू ट्वेंटी वोल्टेज होना चाहिए। अगर आपका जो है इसमें पीसीबी से कनेक्शन है लॉकआउट रिले का तो 220 वोल्टेज होना चाहिए, इसका भी 220 होना चाहिए, क्योंकि जो पीसीबी से पावर आउट होता है वो 220 वोल्टेज आउट होता है। लेकिन ये ऐसा होता नहीं है, मोस्टली जो होता है थर्मोस्टेट से होता है। थर्मोस्टेट आपका जब भी रहता है वो टू ट्वेंटी फोर वोल्टेज रहता है। ट्वेंटी फोर वोल्टेज से आप सिंपली ऐसा कनेक्शन कर सकते हैं, इस तरीके से आप लॉकआउट कनेक्शन कर सकते हैं। एक भाई ने भी कमेंट भी किया था कि लॉकआउट कनेक्शन बताइए, तो इसकी वजह से ये मैंने वीडियो बनाया है। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, तो गाइज़ ये वीडियो यहीं तक ही, तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट video में।